Good morning class, 12th class Political Science के अंतरगत वेटा हम पढ़ रहे थे समकालिन विस्तों में सरक्षा जिसमें जो सरक्षा की बात आती है तो यहाँ पे सक्ति प्रियोग की बात आती है तो उस सक्ति में जो है किस तरह से जो है एक संतुलन बनाया जाए तालमेल बनाया जाए तो इस बात का दियान हम इसके अंतरगत कर रहे हैं जिसमें बात आती है सक्ति संतुलन की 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 संतुल तो सक्ति संतुलन जो है एक जिसका जो सिद्धान्त है एक विसेश इस्तिति का ग्यान करा देखो जिस परकार हमें जो है तापमान से जो है धंड गर्म का पता चलता है उसी परकार से सक्ति संतुलन की सक्ति जो सक्ति संतुलन है वो जो है असंतुलित सक्ति का ज्यान कराता है ठीक है मतलब कहने का मतलब है कि जिस परकार से जो है हमें जो है गर्म और ठंडी जलवायों का पता किसे चलता है तापमान से चलता है उसी परकार सक्ति संतुलन जो है सक्तिकी संतुलित या असुंतुलित इस्थिति को हमें बताता है ताप मान तो मैं जलवायों के बारे हम बताता है और सक्तिकी संतुलित और असुंतुलित इस्थिति को बताता है फिर सक्तिसंतुलित जो है एक ऐसी नीति के रूप में भी इसको हम मान सकते हैं कि जो एक समान आवस्था के निर्मान और उसकी सुरक्षा करने का भी कारिय करती है यानि कि एक ऐसी ब्यवस्था बनाना जो समान ब्यवस्था हो ताकि कोई सक्तिसालिक सक्ति जो है कमजोर देश पे अपना प्रभुत्त इस्थापित न कर सके फिर ये सक्तिसंतुलन ये यथार्दबात का प्रतिक माना जा सकता है इसलिए सबको इसका सम्मान भी करना चाहिए फिर सक्तिसंतुलन का परियोग एक राष्ठ अपनी नीति को यथा इस्थिति प्रदान करने के लिए करता है ठीक है बेटा फिर सक्ति संतुलन का अभी पराय दूसरे देशों की दुरबलता है जब एक देश कमजोर होता है दुरबल होता है तो दूसरी देश क्या होते हैं अपनी ताकत बढ़ा लेते हैं तो फिर भई जब ये कमजोर हो गया दूसरे अपनी ताकत बढ़ा ली तो फिर हमें जरुत पढ़ती है सक्ति संतुलन की तो इसी तरह से जो है सक्तिसाली जो देश हैं उनकी सीमाओं का निर्धारण भी किया जाता है मतलब किसी को जो है इतना भी सक्तिसाली मत्पन ने दो कि और उनको दबाने लग जाए ठीक है बेटा जैसे चीन जो है एसी अमाद में ज अब सक्तिसंतुलन की बिसेशताएं क्या क्या होती है तो सक्तिसंतुलन के मात्यम से जो है अंतरास्टिय छेतर में यथा इस्तिती बनाए रखने का प्रियास किया जाता है किसी भी देश को प्रभाविसाली बनाने के लिए सक्तिसंतुलन की नीति को परिवर्तनिया या पर परिवर्टन सीलता, सक्ति संतुलन के द्वारा जो है, अलग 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 देसों की जो सक्तियों को संतुलन बनाए रखने का जो उनमें, जो अलग अलग देसों की सक्तियां है, उनमें संतुलन बनाए रखने का क्या किया जाता है, परियास किया जाता है, सक्ति संतुलन की इस और युद्ध के बाद नए सक्ति संतुलन की इस्तापना की जाती है ठीक संतुलन जो है वास्त्विक उसकी जो कसोटी है युद्ध है और जब युद्ध प्रारम होता है तब संतुलन समापत हो जाता है असुंतलन की इस्तिति उत्पन करने वाली सक्तियों का परकट्य हो जाता है यानि वो जो है उत्पन वाँपे जो संक्ट होता है वो उत्पन हो जाता है ठीक है फिर महा सक्तियां सक्ति संतुलन की कारे करता है सक्ति संतुलन की राज दीती केवल महा सक्तियों की महत्वपूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर् यहां पे यह सबी अधिकार संपन लोग है यह लोग तांतरिक देशों में एक दूसरी की संपर्भुता का सम्मान करना है तो इसके लिए बहुत जरूरी यह लोग तांतरिक राज्जों के लिए इसका महत बढ़ जाता है फिर यह संती का कोई उपरण नहीं है क्योंकि यह तो खाली युद्ध को क्या है संतुलन मनाने का साधन है मतलब कहने का मतलब है कि अगर संतुलन वाली बात आती है इसका अंतिम परणाम क्या है युद्ध होता है अभी बात आती है मैं भारत जीन की बात कर रहा हूँ तो अगर नहीं, वहां पर बाद चीत नहीं होती, ँधी होना था। कभी भी युद चिट सकता ह। ठीक है? फिर बात आती है, भारत की सुरक्षा नीती के गटा। यानि भारत को जो है, अपनी सुरक्षा नीती में कौन-कौन सी चीजें सामिल करनी पड़ेंगी? और क्यों भारत की सुरक्षा नीती को अपना बदलाओ क्यों करना है सबसे पहली बात आती है सैनिक छम्ता अब भारत को अपने पडोसी देशों से हमले बचने हैं अपने पडोसी देशों की जो जितने भी आकर्मन है उसके लिए भारत को अपनी सहित्वामता को मजबूत करना जोगा भारत पर पाकिस्तान दौरा आकर्मन किया गया है पिर चीन भी आखें दिखाता रहता है तो इसके चारों और परमाणों सब्सक्ति संपन्देश है पाकिस्तान के पास परमाणों अतियार है चीन के पास परमाणों अतियार है तो इस तरह से भारत को भी अपनी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए अपनी विदेश नीती में यानि अपनी सुरक्षा नीती में बदलाओ करते हुए परमाणों अतियार और अपनी सेना को मजबूत बनाना हो ठीक है बिटा फिर अंतरास्तिय नियमों और संस्ताओं को बजमूत करना भारत अपनी सुरक्षाहितों को बचाने के लिए अंतरास्तिय नियमों में सहिव लिया है तबी आज पढ़ने बे सभी देशों ने लगवक भारत का साथ दिया है। भारत में हमीशा उपनिवेस बात और उपनिवेसी करण का बिरूद किया है कि वे उपनिवेस बात नहीं होना चाहिए। निस्तस्त्री करण का समर्थन किया है। ठीक है वेटा? और सहिकतुराष्ट का संका हमेशा समर्थन किया है ताकि विस्तों में सांती बनी रही है। पिर अंदुरूनी समस्याएं भी हैं हमारे देश की समस्याएं जैसे नागालेंड, मिजोरम, पंजाब, कस्मीर इसमें क्या है? अलगा हुआ अदिस अंगठन सक्रिया है। इसलिए भारत को अपनी र भारत सरकार ने प्रियास किया है, सभी संगठनों को अपनी मांगे रखने का पुरा-पुरा समय दिया गया है। ठीक है पीटा? फिर भारत की अगले ही समस्याएं ये भी है सुरक्षा की, कि भई गरीबी और अभाव हैं यहां पे भारत ने ऐसी विवास्ता करने का भी प् भुपती मिल सके और नागरिकों के बीच नगवक थोड़ी सी आर्थिक समानता विक्सित हो सके ठीक, आज के लिए इतना ही है और इसके बाद बात आती है बेटा, जैसे बारत निसस्त्री करण वाली बात आती है, निसस्त्री करण का मतलब यह मानवाब कि जैसे गातक स्रेड उनका निर्मान नहीं करना है यानि कि जो प्रमान सक्ति का परियोग है उसका परियोग जो है सहने सक्ति के लिए जो है बिल्कुल भी नहीं करना है इसके लिए जो है निसस्त्री करण की जो राह है वो सबसे अच्छा जो मार्ग है उनिस सास्त्रिकरण का ही जिससे जो है विस्व में सक्थी संतुलन की इसलाубना की विजा सकती है क्योंकि अ upload प्र Colombian संत्रा की बाहरत की बास तक है कि हम तब तक किसी भी देश में नहीं करेंगे जब तक उसनने उपर परभण रोत्यारों से अमला नहीं किया लब कहते हैं कि इस लिसी बाद है जर कोई हम पर परौन हमलेसे हमला करता है तो भारत उसके खिलाफ पर्मान रोयू अधिकारों सकती का परियों करेगा तीक ने वेटा आब इसमें मानवाधिकार वाली बात आती है मनुस्यों के जो अधिकारों से संबंदित है इसकी स्थापना इसकी स्थापना 48, इसमर' nano-1988 में मानवाधिकारायों की स्थापना की गई है ठीक है वेटा इसमें जो है इसका 10.1948 का बड़ा एतियासिक महतो भी है क्योंकि इसी दिन सजुतराष्ट की मासमाने मानवादिकारों की गोसना पत्र को सुईकार किया था ठीक है वेटा जैसे मानवादिकार कौन-कौन से होते हैं जीवन की सुरक्षा और स्वतंतर्ता का अधिकार होता है फिर दास्ता और बंदवा मजदूरी से मुक्ति यानि कि बंदवा मजदूरी और किसी के दास से स्वतंतर्ता का अधिकार होता है उनको मतलब किसी को बंदव और बन्वा मजदूरी किसी से नहीं करा सकता है यानि कि उसके जितना भी श्रम है उसके मतले उसका पूरा पारिश्रमिक उसे मिलना चाहिए फिर न्याई पालिका से जो है हमें न्याई पराप्त करने का भी एक अधिकार है ये भी हमारा मानवादिकारों केंदर का दाता है फ बिवाने जाने की स्वानतरता का अधिकार हैं आज के लिए कितना ही है पाकी करो